है यह लो ही रो चलो भाई देख पें नेक्स टॉपिक इलेक्ट्र स्टैटिक में आपका आज का टॉपिक है चार्जिंग बाई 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 को चार्ज करेंगे अब बाई को चार्ज करने लिए ना पीन तरीके पहला फिक्सन मतलब मतलब क्या रगड़ना देखो लिखा कि दूसरा है बाई कर्णा उठ्द कराना के वल है पहला समस्तिस थीन करोड़न का करने देखो सबसे जयादा सब्सेक्र जाता है कंडुक्षन लेक्षा में आप जाने जब किसी दो वो बॉडी को हम रगड़ते हैं, माल लो एक बॉड़ी है जो अन्चार्ज है अन्चार्ज का मतलब न्यूट्रल है मतलब उस पर जितने पॉजितिव चार्ज है उसने ही निगेटिव चार्ज है ठीक, जैसे माल लो की ये ध्रोट है यह मालिया कोई body है यह इस पे इतने positive charge है और इतने ही negative charge है इस body पहुंचिया हो लेगे neutral, clear, अच्छा, stand लगाया, इसको मैंने side में लगा दिया इसके बाद मैंने एक rod ली, rod को क्या किया, यह positive rod मालिया, यह इन लिया, यह इस पे हमने माना कोई भी मालिया, कोई charge मालिया, इस पे minus charge है, ठीक, अब हमने इस पे रब किया, क्या किया, रब किया जो हमने जब किया, तो अगली condition यह बन किया गई, यह, सारे positive charge इधर आ गए, ठीक, पहली बात तो, दूसरी, इस body से इस body में, देखो हुआ क्या, रब करने पर क्या हुआ, धांच समझेगा, रब करने पर इसके इतने negative charge थे, इसमें चले आए, इसके positive charge इसमें चले गए, त यह पूरा का पूरा किसमें हो गया, negative हो गया, clear, पहला तरीका ऐसे हो सकता है, दूसरा यह भी हो सकता है, कि इसके negative charge इसमें आ जाए, और इसके positive negative neutral बन जाए, दोनों condition में दोनों body क्या होगी, चार्ज, यह तो पहले में charge थी, और इसमें negative charge हो गया, मतलब यह भी charge होगी, clear, यह तो गया, friction का मैस, मतलब रगड की, अच्छा, यह matrix में हमारे mass का भी loss होता है, अगर हम by friction किसी body को charge करेंगे, तो उससे mass last होता है, दूसरा क्या है हमारा, conduction, मतलब touch कराना, अब same condition है, हमची यह गा, जैसे पहला पी जब मैंने यह दिया, यह rod है, इस पर negative charge है, यह circle है, ठ यह रहे positive charge, clear, यह, यह मैं दो गया, ठिक, अब हमने इसको touch नहीं कराया है, second में हमने क्या किया, कि circle save है, यह लीजिए आप, यह negative, और उतने ही positive, तो यह हमने rod को touch करा दिया, देखो, जैसे touch कराएंगे, वैसे negative charge इसमें जाना start कर देगे, positive इधर जाएंगे, कोई मतलब नहीं है, लेकिन negative charge जो भी है, वो इसमें जाने लगेंगे, यह positive तो एक तरफ आई जाएंगे, यह धर आ जाएंगे, ठीक है, लेकिन सारे negative इसमें जाने लगेंगे, जैसे इसमें negative जाएंगे, इसमें negative charge की सिंख्या क्या होगी, बढ़ जाए थी अब हम इसको हटा लिए तषकरा देया यह हटा लिजी इस तरह उने दूर कर दिया और लें को बना दिया अब इसके अंदर कितने काहे कौन सा चार्ज हो गया डिकर डिकर कॉरिंग्र अब तीसरा क्या है चार्जिंबाई इंडॉक्सन मतलब थे ना करानाव दूर से काम चलाना आप देखो समझो यहां पर भी मैंने सेंट किया आप देखो यह अब अभी यह कुछ नहीं है नेटाच नहीं कराया यह ऐसे हैं अभी राट बनाया है यह देखो अब दूसरी बार ने राट लिया हमने यह राट ले लिया यह शरकल है ठीक इसके सारे पॉजिटिव चार्ज घये माँने करない मानों यहां पर हम पिशिट्व राट ले डें क्या हो जाएगा सारे पॉजिटिव चार्ज एक तरफ हो जाएंगे और सारे पॉजिटिव चार्ज एक तरफ हो जाएगी ठीक अब ये बॉड़ी कैसी हो गई देखिए इतना हो गए अच्छा एक प्रॉब्लम और है अगर किसी बॉड़ी में इक पर स्रिप्रेशन हो गया मतलब पॉजिटिव चार्ड एक तरफ आगए नेगेटिव चार्ड एक तरफ आगए तो दुबारा फिर से वो म पॉजिटिव फॉजिटिव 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 यहाँ पर हाई से हमेशा ध्यान रखीगा एलेक्ट्रान फ्लो हाई टू लो पोटेंशियल अब हाई पोटेंशियल कहा होगा लो पोटेंशियल कहा होगा जहाँ पर नंबराफ एलेक्ट्रान जादा होंगे वहाँ पर लो पोटेंशियल होगा जहाँ पर नमबरा फिलिक्टान गम होगे वहाँ पर हाई पोटेंसियल होगा तो ये इसमें से इसमें जाएंगे तो ये सारे के सारे positive charge क्या होगे ये, किसके इंद चले आए clear, इसमें कैसा charge बचा केवल और केवल negative अभी तक बाड़ी कैसी थी, neutral लेकिन अब अर्थ में connect करने के बाद इस बाड़ी में केवल negative charge बचा क्योंकि सारे positive इधार आ गए तो ये body कैसी हो गई, charge हो गई clear, ये तीन method तीन method थी आप पर charge करने के जो बड़ ही important थे, पहला था rubbing method दूसरा क्या था, induction तीसरा induction, तीसरा induction, रदिन में क्या था, हम दो बाड़ी को रगड़ते थे, conduction में क्या था, दो बाड़ी को आपस में touch करते थे, एक बाड़ी neutral थी, एक बाड़ी चालु ये मतलब कैसी, positive charge थी, negative charge थी, negative charge इस body से लगातार आने लगे, किसमें, इस body में, जब इस body में आने बढ़ गए, जब नमबर आप negative charge बढ़ गए, तो ये वाली body भी charge हो गए, तो ये तो पहले द चालु थी, अब second matter क्या था, untouched, untouched ने क्या क्या था, ये body neutral थी, और ये बदल में हमने क्या, कौल सी body ले ली, positive ले लिया, negative लेली में, अब यहां पर हमने positive लिया था, आप negative ले चले जाएंगे, negative बच जाएंगे, ये भी charge, ये भी charge, clear, कुछ problem, ठीक है, अब देखिए, कुछ important चीज़े, आप जान लीजिए, electron always flow high to low potential, electron हमेशा high potential से low potential के उपर flow होता है, और flow होता है, second matter है, जहाँ पर number आप electron maximum होंगे, वहाँ पर potential less होगा, मतलब low होगा, और जहाँ प potential क्या होगा, बहुत ज्यादा होगा, clear, दूसरी बार, अगर कहीं पर charge rest पर है, मतलब move नहीं कर रहे हैं, तो वो केवल और केवल electric field उत्पन करेंगे, अगर charge move कर रहे हैं, तो electric current उत्पन करेंगे, इतनी बाते किलिए, यहाँ तकी problem तो नहीं है, बाकी बाते हम फिर करेंगे लेकिन ने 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 वीडियो में, इस वीडियो में शीच नहीं, थैंक्यू, हाँ बाते हैं, पैस्टू.